देखें, दशरे पर दिली में भी रावण दहन की शानदार तयारियां हैं यहां भी रावण की अलग अलग तरह के पुतले बना कर जलाने के लिए पूरी तरीके से तयार हैं देखें, जेन्टी समवाता था शगुफता की खास रिपोर्ट रावण का ये मारकेट रावण के पुतलों से पटा पड़ा है और इस वक्त मेरे साथ रावण बनाने वाले, रावण का निर्मान करने वाले संजे जी मौझूद है उनसे जानते हैं कि इस बार किस तरह के ओर्डर उनको रिसीब हुए हैं इस बार कौन-कौन से ओर्डर स्पेशल आपको मिले हैं रावण बनाने के जी डिमान अब की बार बहुत ज़्यादा है जी करोनम हमारी में माल ने मिल पाया, माल ने मिलने के बज़े से माल तयार भी नहीं हो पाया देखे रावन के पुतलों की डिमांड इतनी ज्यादा हो गई है मार्केट में स्टाइलिश रावन आप मार्केट में देख सकते हैं लेकिन सबसे ज्यादा प्रेज जो है वो बच्चों में देखा जा सकता है एक चोटी से क्यूट सी बच्ची है केशी का नाम है इन्हीं से जानते हैं कि रावन को लेकर कितनी एक्साइड़ है मुझे ये बताईए कि आप रावन को सिलेक्ट करने आई हैं तो कैसा होना चाहिए रावन का पुतला वो चोटा होना चाहिए और उसका कलर अच्छा होना चाहिए रावन के पुतले बन कर जब तयार हो जाते हैं जितने खुबसूरत उस वक्त लगते हैं उसके पहले की मेहनच जितना होती है वो मैं आपको गुड नियूस ट्डे की इस लेंज की जरीए दिखाने जा रही हूं में साथ इस वक्त दीपक जी है जो रावन के पुतले को स्क्राट से तैयार कैसे करते हैं खुद हम झree बताएंगे तीपक जी ब्जे वजए कि कितना वक्त लंगता है एक पुतला तय्यार करने में वक्त लगता है कमसी कुषब एक पुतले में तीन चार गंटे लगजाते हैं फोटा जो पुतला व्ता उसमें तीन-चार गंटे लगते अब ही आप ये बेसिक जो स्ट्रक्चर है धांचा है वो तयार कर रहे हैं इसके बाद क्या-क्या स्टेप्स होते हैं इसके बाद में इस पर कालग लगती है गिलेश पर पर चड़ता है दिली की लवकुष रामडीला भी अपने अंतिम पड़ाव पर आ गई है इस बार अपने हाइटेक आयूजन और नामी गिरामी किरदारों से सजी इस रामडीला ने सबका ध्यान अपनी और आकरशित किया है आज का दिन लवकुष रामडीला में बहत खास होने वाला है क्योंकि आज यहां रावर देहन की तैयारियां अलग अंदाज में की गए है आप लवकुष रामडीला देखने पहुंच रहे हैं देश के किसी भी इलाके से या पर विदेश से भी तो मेट्रो का स्तमाल करें क्योंकि जो ट्राफिक को लेकर नियम यहां पर है दोजर अठारा का जो साउंट्रेक था उसे इस्तमाल किया जाएगा ताकि आकर्शन का जो स्तर है वो लेवल अप हो जाए तो प्रदूशन बिलकुल नहीं फैनाना है आप भी अपने घरों पर अगर पुतले जला रहे हैं दिवाली पर क्रेकर जलाएंगे तो प्रदूशन से बचिये देश को बचाईए, राजधानी को बचाईए कैमरा परसन रवी कांथ के साथ रंजना सिंग्रा ठोड दिल्ली, गुड नियूस टुडे तो देखिए एक बात इस बार नोटिस करने के सरगम परसन रावर देहन हो, लेकिन उसके साथ ही क्योंकि दिल्ली में पटाकों की पाबंदी है इसके मंदेर नजर इस बार बहुती खास अंदाज में रावर देहन होगा वो भी देखने वाली बात होगी लेकिन इसके साथ ही आज विजय तरशमी का दिन है सिंदूर खेलक आयोजन भी किया जाता है और खास तोर पर अगर बात कूलकाता की करें क्योंकि लगातार हमने अपने दर्शकों को दिखाया है कि इस तरह से बड़ी खुबसूरत तरीके से वहाँ के पंडाल सजाए गया है और आज वो दिन आ गया है जब मा की विदाई हो रही हूँ तो आपको सीधे लिए चलते हैं हमारे सब बनाता के पास रिपोर्ट देखाएंगे उससे पहले सरगम उसके बात पहुंचेंगे नवजोद के पास उससे पहले रिपोर्ट देखिए आज विजया दश्वी है यानि मा की विदाई का दिन पंगाल में चला आ रहा तीन दिन का ये दुर्गा उटसब आज खत्प हो जाएगा मा जिन्हें की माना जाता है कि वो इस दौरान मायके में रहती है आज वो चली जाएगी यही वज़ा है कि इस मौके पर एक बेहा दर्रस्म निभाने की परमपरा है इस परमपरा को जाना जाता है सिंदूर खेला किराब से आपने भी अपने शहर के बंगाली समिती के बनाय पंडाल में ये द्रिशे जरूर देखा होगा शहर में छपे अखबारों और टीवी की कलाकारों में भी आपने सुना होगा कि सिंदूर खेला हुआ तो आईए आपको बताते हैं कि असल में ये सिंदूर खेला है क्या सिंदूर खेला असल में 450 साल पुरानी एक परमपरा है जो दश्मी के दिन निभाय जाती है इस दिन महिलाएं पान के पत्ते पर सिंदूर लगती है पहले इन पत्तों से मा का चहरा साफ क्या जाता है और इसके बाद सिंदूर से मा की मांग भरी जाती है मारा जाता है कि मा अपने बाइके से विदाय ले रही है इसलिए ये मांग भरी जाती है इसके बाद महिलाएं एक दूसरे को सिंदूर लगाती है इस रस्म के लिए महिलाएं अपने पती की लंबी उम्र की प्रास्थना करती है उनसे हुशाली का आशिरवात लेती है बंगाल समयत ये देश के दूसरे हिस्सों में भी खास कर उन पंडालों में जहां बंगाली समुदाय की तरफ से मूर्दी इस्थाप्रा की जाती है वहां ये रसम जरूर निभाई जाती है Bureau Report, Good News Today